आप लोग एक लंबे समय से देख रहे होंगे कि जो हमारा पड़ोसी पाकिस्तान है, जो आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा ही हिस्सा हुआ करता था, यानी कि भारत में ही शामिल था, लेकिन कुछ लोगों के अपने स्वार्थ के कारण पाकिस्तान अलग करना पड़ा। और आप देखते हैं कि उसमें से मुझे लगता है कि आज भी अगर उनकी आत्मा जिंदा होती हो, होगी, कहीं भी बैठी होगी, तो आप देखिए बड़े एक तरह से कोस रहे होंगे, अपने आप को गाली दे रहे होंगे, सोच रहे होंगे कि पाकिस्तान को उस समय भारत से अलग ही ना किया जाता तो अच्छा रहता। क्योंकि पाकिस्तान देश का ये दुर्भाग्य कहिए आप लोग कि आज में इतिहास में जितने भी प्रधानमंत्री हुए हैं उन्होंने अपना पूरा कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए, वो बीच में से ही हटना पड़े या हटा दिया गया या सेना द्वारा तख्ता पलट कर दिया गया। अभी हाल ही में आपने सुना होगा कि ये हैं आपके शहबाज शरीफ, इन्हें नया प्रधानमंत्री पाकिस्तान का बनाया जा रहा है। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देखेंगे। और आप देखिए पाकिस्तान आपको ये देखने को मिलेगा और आप सभी जानते हैं कि एक तरह से ये भारत के पश्चिम में देखने को मिलेगा और ये भी आपको मालूम है कि एशिया में ही है। और इसकी राजधानी की बात करें तो आप सभी जानते हैं इस्लामाबाद इसकी राजधानी है। तो इसी के बारे में बात करनी है। देखिए भारत की गुजरात की सीमा लगती है, राजस्थान की सीमा लगती है, पंजाब की भी, जम्मू कश्मीर की भी और लद्दाख वाले हिस्से की भी सीमा लगती है हमारी पंजाब से। पहले बांग्लादेश भी आप देखिए आपका पाकिस्तान का ही हिस्सा हुआ करता था, लेकिन आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है और जिसमें आप देखेंगे कि पाकिस्तान को मुँह की खानी पड़ती है। और वैसे तो अभी तक जितने भी पाकिस्तान से युद्ध हुए उसमें पाकिस्तान की हार हुई है, ठीक है। और आप देखिए कि बांग्लादेश और पाकिस्तान दो भागों में बंट गया था, पाकिस्तान को दो टुकड़े कर दिए गए थे इंदिरा गांधी के द्वारा और नया देश बांग्लादेश बना था उस समय, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर की बात है। और इन्हें भी नवाज शरीफ को भी आप जानते होंगे, ये पूर्व प्रधानमंत्री हैं और आप देखिए इन्हें भी विदेशों में रहना पड़ रहा है। और यहाँ तक आप देखिए यहाँ की सेना का इतना हस्तक्षेप रहता है यहाँ की राजनीति में कि यहाँ के प्रधानमंत्री को फांसी पर भी लटका दिया जाता है, जेल में डाल दिया जाता है। अब इमरान खान की गिरफ्तारी पर आप देखिए चल रहा है कि उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है कभी भी, उनके यहाँ छापे डालने शुरू हो गए। तो अगर हम लोग शहबाज शरीफ की बात करें तो आप देखेंगे कि इनका शहबाज शरीफ का जन्म 23 सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन में लाहौर पाकिस्तान में होता है। इनके पिता का नाम मोहम्मद शरीफ था, इनके बड़े भाई का नाम क्या था? बड़े भाई तीन बार प्रधानमंत्री रहे हैं, कहाँ के? पाकिस्तान के। नवाज शरीफ इनके बड़े भाई थे। और शहबाज शरीफ की दो शादियां हुई, जिनमें आप देखेंगे पहली शादी बेगम नुरस, नुसरत से साल उन्नीस सौ तिहत्तर में और उन्नीस सौ तिरानवे में दूसरी शादी इन्होंने सदा हनी से की। और तीसरी शादी आप देखें तहमीना दुर्रानी से 2003 में की। इनके चार बच्चे हैं जिनका नाम मोहम्मद hamza shahbaz sharif और salman shahbaz. तो आप समझ सकते हैं कि देखिए इन, और आप सभी जानते हैं कि मुस्लिम दो तीन चार शादियां करते रहते हैं, और हर मुस्लिम की बात नहीं कर रहा हूं देखिए, और जो इस तरह का उनमें मान्यता भी रहती है, आपने कई जगह देखा होगा। तो मुझे लगता है कि इस पर किसी को आपत्ति नहीं होना चाहिए, जो जिसने करना है रोक कौन सकता है। लाहौर पाकिस्तान में उन जन्मे shahbaz sharif अपनी शिक्षा लाहौर से ही पूरी की। उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से बीए की डिग्री हासिल की और राजनीति में उतर आए। अगर राजनीतिक जीवन की अगर हम लोग बात करें shahbaz sharif की, तो shahbaz sharif के राजनीतिक जीवन की शुरुआत साल 1988 से हुई, जब उन्होंने लाहौर विधानसभा से चुनाव जीता। लेकिन 1990 में विधानसभा फिर से भंग हुई, लेकिन शहबाज ने एक बार एक बार फिर चुनाव जीत लिया। और साल उन्नीस सौ तिरानवे में उन्होंने दो चुनाव जीते, एक विधानसभा दूसरा नेशनल असेंबली। लेकिन उन्होंने लाहौर विधानसभा के लिए नेशनल, नेशनल असेंबली की सीट छोड़ दी थी। आप सभी जानते हैं कि कोई कितनी भी सीटों से चुनाव लड़ सकता है बस, लेकिन आगे चल के उसे एक सीट अपने पास रखनी होगी, ठीक है, और बाकी सीटें छोड़नी पड़ती है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने से उन्होंने साल उन्नीस सौ संतानवे में चुनाव लड़ा और इस बार उन्हें पंजाब प्रांत का मुख्यमंत्री बनाया गया। उसके बाद 2008-2013 में भी shahbaz sharif पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मुख्यमंत्री रहे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग nawaz sharif पार्टी ने उनको साल 2018 में प्रधानमंत्री पद का चेहरा बनाया, लेकिन जीत इमरान खान की हुई और shahbaz sharif विपक्ष के नेता बन गए थे। आप सभी लोगों ने देखा होगा। और अभी आप देखिए कि इन्हें प्रधानमंत्री बनाया जा रहा है 2022 में। और shahbaz sharif से देखिए विवाद भी जुड़े रहे हैं। और यहाँ की सेना के बारे में देखिए और बड़ा दिलचस्प खुलासा होता रहता है। यहाँ की सेनाओं की आप देखिए अपनी कंपनी भी चलाते हैं, समझ रहे हैं, अपना काम धंधा व्यापार भी करते हैं। तो आप देखिए इनडायरेक्ट या डायरेक्ट सेना का हस्तक्षेप इस देश में रहता है। और वहीं भारत में देखिए हमारे, आप सभी जानते हैं कि हमारी सेना का काम होता है सुरक्षा करना, और वो अपना दायित्व बहुत बेहतर तरीके से निभाती है, अपना कर्तव्य बहुत बेहतर से निभाना जानती है, उसे देश की राजनीति से कोई मतलब नहीं रहता है, ठीक है। और रिपोर्टों की माने तो राष्ट्रीय जवाबदेही ब्यूरो ने दिसंबर 2019 में शहबाज और उनके दो बेटों की कुछ संपत्तियों को मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगाते हुए सील कर दिया था। उसी मामले में उन्हें सितंबर 2020 में एनएबी द्वारा गिरफ्तार किया गया था, लंबित मुकदमे में कैद किया गया था और लाहौर हाईकोर्ट ने उन्हें 2021 में मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में जमानत पर रिहा कर दिया गया था। और आप, आप सोचिए कि वो खुद प्रधानमंत्री बन जाएंगे तो फिर तो बात ही अलग रहेगी। उन्नीस सौ निन्यानवे में एक शिकायतकर्ता सैयुद्दीन ने प्राथमिक दर्ज, प्राथमिक की दर्ज कराई और शहबाज पर आरोप लगाया कि उसने पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में सब्जाजार पुलिस को उनके बेटे को अन्य लोगों के साथ एक फर्जी मुठभेड़ में मारने की अनुमति दी। पुलिस मुठभेड़ में उसके दो बेटे और अन्य तीन लोग पुलिस के हाथों मारे गए थे। तो उस समय भी ये विवादों में रहे थे।
2003 में एक आतंकवादी विरोधी अदालत ने उन्नीस सौ अंठानवे में हत्याओं में शहबाज और अन्य पांच आरोपियों को तलब किया था और वह इस समय निर्वासन में थे और अदालत में पेश होने में विफल रहे थे। और बाद में कोर्ट ने शहबाज के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट भी जारी किया था। 2004 में शहबाज ने अदालत में पेश होने के लिए पाकिस्तान लौटने का प्रयास किया, लेकिन उन्हें जबरन वापस सऊदी अरब भेज दिया गया था। अगस्त 2007 में पाकिस्तान के सर्वोच्च न्यायालय ने अपना फैसला सुनाया, जिसमें शरीफ भाइयों को पाकिस्तान लौटने की अनुमति दी। सितंबर 2004 में पाकिस्तान में एक आतंकवादी विरोधी अदालत ने पुलिस को 2003 के गिरफ्तारी वारंट के आधार पर शहबाज को गिरफ्तार करने का आदेश दिया। बाद में उन्हें आतंकवाद विरोधी अदालत से जमानत मिल गई थी। तो आप सोचिए कि पाकिस्तान का जो प्रधानमंत्री बन रहा है उस पर कितने इस तरह के आरोप लगे हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि भगवान भरोसे बैठा हुआ है पाकिस्तान, ऊपर वाला ही मालिक है उसका तो, ठीक है। और पाकिस्तान की खस्ता हालत भी बहुत बुरी है, कर्ज से दबा हुआ है। आप देखिए अब तो कर्ज देने से बच रहे हैं लोग और एजेंसियां कर्ज भी नहीं दे रही हैं। अब किस तरह से हमारे देश से, हमारे भारत से भी किस तरह से रिलेशन रहते हैं इसके, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। पाकिस्तान किस दिशा में जाता है ये भी आने वाला वक्त ही बताएगा, ठीक है। चलिए, इसके लिए यही रहता है कि आप लोग एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा और देश दुनिया के बारे में जानते रहा करिएगा, ठीक है।